नमस्कार साथियों, आप सभी का हमारे YouTube channel Vinay study can में स्वागत है। साथियों, आज की इस वीडियो में हम छत्तीसगढ़ शिक्षक भर्ती के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण एमसीक्यूज क्वेश्चन लेकर आए हैं और आज का हमारा टॉपिक होगा गुप्त साम्राज्य। साथियों, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, पास में लगे बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाले जितने भी वीडियो हैं उनके नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला प्रश्न है, गुप्त वंश का संस्थापक कौन था? ऑप्शन दिया है घटोत्कच गुप्त, चंद्रगुप्त प्रथम, श्रीगुप्त, इनमें से कोई नहीं। गुप्त वंश का संस्थापक श्रीगुप्त था और अनेक विद्वान जो है गुप्त शासक को वैश्य मानते थे। गुप्त किसके सामंत थे? ऑप्शन ए दिया है मौर्यों के, बी कुषाणों के, सी सातवाहनों के, डी इनमें से कोई नहीं। गुप्त कुषाणों के सामंत थे। गुप्त वंश के किस शासक ने सर्वप्रथम महाधिराज की उपाधि धारण की थी? ऑप्शन ए श्रीगुप्त ने, ऑप्शन बी चंद्रगुप्त द्वितीय ने, ऑप्शन सी घटोत्कच गुप्त ने और ऑप्शन डी समुद्रगुप्त ने। गुप्त वंश के चंद्रगुप्त प्रथम ने सर्वप्रथम महाधिराज की उपाधि धारण की थी, तो ऑप्शन बी इसका सही जवाब होगा। चलिए, इसमें दिया है सूची एक और सूची दो, दोनों को आपस में सम्मिलित करना है। सूची एक में दिया है प्रयाग इलाहाबाद प्रशस्ति अभिलेख, सूची दो में दिया है समुद्रगुप्त, ये सही है। उसके बाद है बिलसंड स्तंभ लेख कुमारगुप्त, ये भी सही है। भित्री स्तंभ लेख स्कंदगुप्त, ये भी सीधा आएगा। और मंदसौर लेख ये बंधुवर्मन, ये भी सही है। तो इसका सीधा सीधा मैच होगा, तो पहले का पहला, दूसरे का दूसरा, तीसरे का तीसरा और चौथे का चौथा। तो कोट में देखते हैं पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, ये ऑप्शन ए में दिया हुआ है, तो ऑप्शन ए सही होगा। गुप्त शासन के दौरान निम्नलिखित में से ऐसा व्यक्ति कौन था जो एक महान खगोल विज्ञानी और गणितज्ञ था? ऑप्शन दिया है भानुगुप्त, बाणभट्ट, आर्यभट्ट और वराहमिहिर। आर्यभट्ट गुप्त काल का गणितज्ञ एवं खगोलविद, उन्होंने आर्यभट्टी की रचना की थी और उन्होंने ही सर्वप्रथम पाई का मान तीन दशमलव एक चार बताया था। इसका सही जवाब। और गुप्त काल में वराहमिहिर ज्योतिष एवं खगोल शास्त्री थे। ब्रह्मगुप्त गुरुत्वाकर्षण के सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। गुप्त शासकों की सरकारी दरबारी भाषा थी संस्कृत। ऑप्शन डी इसका सही जवाब होगा।
इतिहासकार वी ए स्मिथ ने किसकी विजयों से प्रभावित होकर उसे भारत का नेपोलियन कहकर पुकारा है? ऑप्शन दिया है स्कंदगुप्त को, चंद्रगुप्त को, ब्रह्मगुप्त को, समुद्रगुप्त को। समुद्रगुप्त के विजयों को देखकर विसेंट स्मिथ ने इसे भारतीय नेपोलियन कहा है और इसकी विजयों का वर्णन प्रयाग प्रशस्ति, जिसे इलाहाबाद प्रशस्ति भी कहा जाता है, इसमें मिलता है, जिसके लेखक हरिषेण है। सही जवाब होगा ऑप्शन डी समुद्रगुप्त। गुप्त वंश का वह राजा कौन था जिसने हूणों को भारत पर आक्रमण करने से रोका? ऑप्शन दिया है कुमारगुप्त, समुद्रगुप्त, स्कंदगुप्त, चंद्रगुप्त। हूणों द्वारा प्रथम आक्रमण कुमारगुप्त के समय में हुआ और उनके आक्रमण का दमन स्कंदगुप्त ने किया, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी स्कंदगुप्त। गुप्त राजवंश किस लिए प्रसिद्ध था? कला एवं स्थापत्य, साम्राज्यवाद, राजस्व एवं भूमि कर, साहित्यिक कार्यों का संरक्षण। गुप्त राजवंश के समय कला एवं स्थापत्य बहुत ही प्रसिद्ध था। अजंता कलाकृतियाँ किससे संबंधित है? हड़प्पा काल से, मौर्य काल से, बुद्ध काल से, गुप्त काल से। तो अजंता की कलाकृतियाँ गुप्त काल से संबंधित है। कुछ विद्वानों के अनुसार कवि कालिदास किसके राजकवि थे? चंद्रगुप्त मौर्य, समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त द्वितीय जिसे विक्रमादित्य भी कहा जाता है, और ऑप्शन डी में दिया है हर्ष। कालिदास जी चंद्रगुप्त द्वितीय जिसे विक्रमादित्य कहा जाता है उसके राजकवि थे। अजंता चित्रकारी का विषय वस्तु निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? जैन धर्म से, बौद्ध धर्म से, वैष्णव मत से, शैव मत से। तो इसका सही जवाब है बौद्ध धर्म से। उत्तर गुप्त युग में जो विश्वविद्यालय प्रसिद्ध हुआ वह था कांची, तक्षशिला, नालंदा और वल्लभी। तो उत्तर गुप्त युग में जो विश्वविद्यालय प्रसिद्ध हुआ वो था नालंदा। एरन अभिलेख का संबंध किस शासक से है? ब्रह्मगुप्त, चंद्रगुप्त प्रथम, चंद्रगुप्त द्वितीय, भानुगुप्त। एरन अभिलेख भानुगुप्त से संबंधित है, तो ऑप्शन डी इसका सही जवाब होगा। फ्यानहान किसके शासनकाल में भारत आया था? चंद्रगुप्त प्रथम, अशोक, हर्षवर्मन और चंद्रगुप्त द्वितीय। फ्यानहान 405 ईस्वी में चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में भारत आया था, तो इसका सही जवाब ऑप्शन डी और 405 ईस्वी में, और फ्यांगहान चीनी यात्री था। थैंक यू दोस्तों, वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। इसी प्रकार की वीडियो के लिए आप हमारे चैनल पर बने रह सकते हैं। वीडियो का लिंक अपने दोस्तों तक जरूर शेयर कीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा। धन्यवाद।